दक्षिर अफ्रीका के खिलाफ 6 वंडे मैचों की सीरीज के तहर चौथे वंडे मैच को भी भारत ने 73 रनों से जीत लिया इसके साथ ही भारत में 6 मैचों के इस सीरीज को 4-1 से अपने नाम करते हुए करीब 26 साल से जारी परंपरा को बदल दिया सेंट जोर्च पार्क मैदान पर खेले गए इस मैच में पहले बल्ले बाजी करते हुए भारतिय टीम ने रोहित शर्मा की 115 रनों की पारी के दम पर निर्धारित 50 ओवरों में 7 विकेट खेल कर 274 रन बनाए थे रोहित के अलावा विराट कोहली ने 36, शिखर धवन ने 34 और श्रियस अयर ने 30 रनों की पारी खेली भारत के लिए कुल्दी प्यादब ने 4 विकेट लिये हाशिम अमला ने सबसे ज्यादा 71 रन बनाए डेविड मिलर ने 36 और कप्तान एडिन मार्क राम ने 32 रनों का योगदान दिया आपको बता दे कि भारतिय टीम ने पहली बार दक्षिन अफ्रीका में पहली वंडे सीरीज जीती है बता दे कि अब भारत साउथ अफ्रीका में 6 सीरीज खेल चुका है लेकिन एक भी सीरीज जीतने में असफल रहा है तेश और विदेश की हर तरह की न्यूज को हिंदी में सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल लोकमत न्यूज हिंदी को सब्सक्राइब करना ना भूले